किसी इनसान के पीछे भाग कर अपनी वैल्यू कभी कम मत करो, क्योंकि जो आपका है, वो आपको छोड़ कर कभी नहीं जाएगा। नफरत की एक बात बहुत अच्छी है, कि ये महबबत की तरह जूटी नहीं होती। इतनी अजीब बात है ना, लोग कुछ पल खुश होने के लिए पूरी सिंदगी दुखी रहते हैं। इस सिंदगी माँ जैसी होनी चाहिए। किसी को कोई फरक नहीं पड़ता कि दूसरों के पास कैसी है। सबको बस यहीं लगता है कि मेरी वाली सबसे अच्छी है। शरारते करो साजिशे नहीं, हम शरीफ जरूर हैं, लेकिन वेवकूफ नहीं। जब इंसान का दिल तूटता है ना, सिर्फ दिल ही नहीं तूटता, उसके साथ उसका भरोसा और लगाव भी तूट जाता है, जो सिर्फ आप से होता है। परमशत्रू से भी ज़्यादा खतरनाक होता है, गलत दिशा में भटकता हुआ मन। रिष्टों को इस कदर आजमा चुके हैं, कि अब अकेले पन से महबबत सी हो गई है। जिसके पास ज़्यादा अप्शन्स होते हैं, वो किसी एक की फीलिंग कभी नहीं समझ पाते। किसी के लिए इतना भी क्या टूटना कि खुद के लिए मुस्कुरा ही ना पाओ। हमेशा किस्मत ही खराब नहीं होती, कई बार हम फैसले ही गलत ले लेते हैं। लोग अगर थोड़े से काबिल हो जाते हैं, तो दूसरों को बेवकूफ समझने लगते हैं। आदमी के शब्द नहीं बोलते, बलती उसका वक्त बोलता है। नजाने किस बात पे इनसान को नाज है, जो आकरी सफर के लिए भी दूसरों का महताज है। नजर भी क्या चीज है, ये उसी को ढूनती है, जो इसे नजर अंदास करता है। आशिक पैर पकड़ते हैं मेरे, मैं महब्बत भुलाने का हुनर सिखाता हूं। तालुकात बढ़ाने हैं तो कुछ आदतें बुरी रखो। एब ना हो, तो लोग महफिलों में नहीं बुलाते। वजह चाहे जो भी हो, दोखा आखिर दोखा ही होता है। रिष्टों की खुबसूरती एक दूसरे की बात समझने में हैं। खुद जैसा इनसान तलाश करोगे, तो अकेले रह जाओगे। दूरिया माइने नहीं रखती, जब दिल एक दूसरे से वफादार हो। आज के जमाने में जादा अच्छा होना, बिल्कुल भी अच्छा नहीं है। गिराने वाले अगर अपने हों, तो संभलने में बहुत वक्त लगता है। आज के जमाने में लोग आपकी कदर तप करते हैं, जब उनको आपकी जरूरत होती है। पुश रहना सीखो, इससे पहले कि उदास रहना आपकी आदत बन जाए। कोई अगर आपसे कहे कि आप बदल गए हो, तो 95% चांसेस यह हैं, कि आपने सिर्फ वो चीज़े करनी बंद कर दी हैं, जो उन्हें आपसे चाहिये थी। बाकी आप में कुछ नहीं बदला। लॉट्टे वो लोग हैं, जो रूट कर चले जाते हैं। तूट कर जाने वाला कभी लौट कर महीं आता। कुछ लोग हमारा दिल रोज दुखाते हैं, लेकिन फिर भी हम उनसे बात करके खुश हो जाते हैं। जो अपनों के सताय होते हैं, अपनों के ठुकराय होते हैं, वो बहुत कठोर हो जाते हैं। दिल से भी और बोली से भी उम्मीद तकलीफ तो बहुत देती है पर नचाने क्यों इस दिल को फिर भी उम्मीद रहती है पनावटी रिष्टों से कई गुना बहतर है कि आप अकेले ही रहना सीखो महपत और नफरत कहने को तो दो मामूली शर्द है लेकिन यही दो शर्द इनसान को भगवान भी बना सकते हैं और शैतान भी बना सकते हैं समय बताने वाले तो बहुत मिलेंगे लेकिन समय पे काम आने वाले बहुत कम मिलेंगे तुफान का आना भी जरूरी है जिन्दगी में अभी तो पता चलता है कि कौन हाथ पकड़ता है और कौन साथ छोड़ता है मैंने हर गिस्म के लोग देखे हैं अपनी जिन्दगी में मदद लेकर शुक्रिया बोलने वाले भी और मदद लेकर बेवकूफ बोलने वाले भी वक्त से पहले मिली चीजें अपना मुल्यक हो देती है और वक्त के बाद मिली चीजें अपना महत्व को देती है मुझे ना जुकने का शौक है, ना जुकाने का शौक है कुछ एहसास दिल से जुड़े हैं, बस उन्हें निभाने का शौक है दिखते तो यहां सभी इंसान हैं, बस फर्क इतना है कि कुछ जखम देते हैं और कुछ जखमों को भरते हैं फिर से उसी मोड सी शुरू करनी है जिन्दगी जहां सारा शहर अपना था और तुम अजनबी थे जब आप बोलते कम और सुनते ज़ादा हो तो आप लोगों को ज़ादा पसंद आने लगते हो अरे मन होना चाहिए किसी से बात करने का वक्त तो अपने आप मिल जाता है जिन्दगी में बच्ताना छोड़ो बलकि कुछ ऐसा करो कि आपको छोडने वाला बच्ता है समय और शब्द दोनों का उप्योग लापरवाही से मत करो ये दोनों ना दुबारा आते हैं ना दुबारा मौका देते हैं ऐसे लोगों से समल कर रहना जो आपके सामने आपके साथ है और आपके पीछे आपके खिलाफ है कभी कभी समझ नहीं आता कि अच्छे इंसान के साथ किसमत हमेशा बुरा खेल क्यों खेलती है प्यार करना एक कला है और ये प्यार कभी मत करना ये मेरी सला है इतने अफसोस की बात है जब कहीं वफादारी का जिक्र होता है तो हम इनसान कुट्टों की मिसाल देते हैं ना हग दो किसी को इतना कि आपको तकलीफ हो जाए और ना वक्त दो इतना किसी को कि उसको गुरूर हो जाए करेले से कड़वे लोग कई बार मुसीबत में काम आ जाते हैं और शक्कर से मीठे लोग वक्त पर अक्सर दोखा दे जाते हैं जिने आपके दर्द का एहसास ही ना हो उनसे शिकायत करना बिल्कुल बेकार है जिन्दगी कितनी भी बूरी क्यों न हो जब तक कोई अपना साथ देता है तब तक सब अच्छा लगता है हर इनसान की दो कहानिया होती है एक वो जो सब को सुनाता है और दूसरा वो जो सब से चुपाता है मौन सबसे अच्छा जवाब है उस इनसान के लिए जो आपके शब्दों का मोल नहीं समझता है जीवन में आप अपने आपको मजबूत बनाईए दूसरों के भरों से बैठे रहना आपको बरबाद कर देगा मेरा गुसा और मेरा प्यार सर्फ उन लोगों के लिए है जिने में अपना समझता हूँ लोग हमेशा उसे खुने से डरते हैं जो उनका होता ही नहीं है जिन्दगी में चाहे आप दस बार फैल हो जाओ या सौ बार फैल हो जाओ पर गसम खालो कि अपनी जिन्दगी में आम आदमी बन कर नहीं जीना है प्रेम बहुत दुरलब है उसे पकड़ कर रखो प्रोद बहुत खराब है उसे दबा कर रखो डर बहुत भयानक है उसका सामना करना सीखो टेंशन, डेप्रेशन और बेचेनी इनसान को तभी होती है जब वो खुद के लिए कम और दूसरों के लिए ज़ादा सोचता है सबर करना दुनिया के सामने रोने से कहीं बहतर है लोग कहते हैं कि दर्द बताने से कम होता है बदर्यान जिसे अपना दर्द बताओ वही मजा लेता है सब को अच्छा समझ लेना ये मेरी सबसे बुरी आदत है आपके पास बस पैसा होना चाहिए क्योंकि भावनाओ की यहां किसी को कोई कदर नहीं है जो व्यक्ति अपने पास होने वाली चीजों से संतोष नहीं है उसे भविश्य में मिलने वाली चीजों से भी अभी संतोष नहीं होगा दूसरों को अगर अपनी जिन्दगी में कीमती बनाओगे तो आप खुद उनकी जिन्दगी में सस्ते हो जाओगे आप अपनी सेल्फ रिस्पेक्ट जितनी गिराओगे लोग आपको उतना ही और मजबूर करेंगे बुरावक आपको कमजोर नहीं बलकि चैंपियन बनना सिखाता है बस यही फर्क है हम दोनों में वो हमें फुर्षत में याद करते हैं और हमें उनकी यादों से फुर्षत नहीं मिलती वो तुम नहीं मेरी उमीदे थी जिसने मेरा सबसे ज़्यादा दिल दुखाया था प्यार वादों से नहीं एहसास से काइम रहता है कुछ दिखने की जबरदस्ती में इंसान और भी ज़्यादा उदास हो जाता है अब तो मज़भ कोई ऐसा भी चलाया जाए जिसमें इंसान को इंसान बनाया जाए चाहे कोई कितना भी आपका अपना हो लेकिन सबसे पहले वो अपना फाइदा ही देखता है अक्सर गुम हो जाया करते हैं पुराने रिष्टे एक नए रिष्टे में बन जाने के बाद कुछ लोग जूट भी इतने विश्वास के साथ बोलते है कि आप पहचान ही नहीं बाते कि वो इंसान आपसे जूट बोल रहा है लोगों को आपकी कदर तब होती है जब बहुत देर हो चुकी होती है विश्वास जीतने में तो पूरी जिन्दगी लग जाती है लेकिन उसे तोड़ने के लिए एक पल ही काफी होता है बदलना तो तह है हर चीज बदलती है किसी का दिल बदल जाता है और किसी के दिन बदल जाते है लोग इत्वाक से सरफ बिलते हैं लेकिन बिछडते सब अपनी मरजी से है भूलना सीख लीजे जनाब इसी में आपका फायदा है क्योंकि ये दुनिया भी आपके साथ यही करने वाली है एक वक्त के बाद या तो दर्द खत्म हो जाता है या इनसान ही खत्म हो जाता है चरण उनके चूने चाहिए जिनके आचरण पवित्र हो किसी की आदत होना महब्बत होने से भी जादा खतरनाक होता है जो चीज आसानी से मिल जाती है ना इंसान उसकी कभी कदर नहीं करता मतलब के रिश्टे जितने जलदी बनते हैं अतने ही जलदी तूट भी जाते हैं भमन्ड और अहंकार की वजह से इंसान खुद ही अपने रिश्टों को बिगाड लेता है इंसान कभी भीड़ में नहीं खोता इंसान खोता तब है जब वो अकिला होता है कमजोर होते हैं कुछ इंसान जहां गुस्सा आना चाहिए वहाँ पर रो देते हैं अभी-कभी बहुत कुछ होता है बोलने को लेकिन मन की बार मन में ही रह जाती है मैंने कभी किसी को आजमाया ही नहीं जितना प्यार दिया, उतना प्यार कभी पाया ही नहीं। किसी को मेरी भी कभी कमी महसूस हो, शायद खुदा ने ऐसा मुझे बनाया ही नहीं। आप चाहे कितना भी शिद्दस से निभालो रिष्टे, लेकिन बदलने वाला इंसान फिर भी बदल जाता है। भूलने वाले तो सारे बच गए, मर तो वो गए जो अपनी महपत को भुला न सके। सच्चे दिल से तूट कर चाहने वाले आखिर में अकसर खुद ही तूट जाते हैं। कपडों की मैचिंग बिठाने से सरफ शरीर सुन्दर दिखेगा। रिष्टों और हालातों से मैचिंग बिठा लीजिए, आपकी पूरी जिंदगी सुन्दर हो जाएगी। जूटी उम्मीद देने से बहतर है कि सच बोलकर आप मना कर दो। जिंदगी में गलत फहमी रखना गलती करने से जादा खतरनाक होता है। अगर आप खुश रहना चाहते हो, तो अपनी जिंदगी के फैसले अपनी परिस्थितियों को देख कर ले। दुनिया को देख कर अगर फैसले करोगे, तो हमेशा दुखी रहोगे। जिंदगी होती तो अपनी ही है और इसे जीना दूसरों के लिए पढ़ता है। लंबा धागा और लंबी जुबान केवल समस्या ही पैदा करते हैं, इसलिए धागे को लपेट कर और जुबान को समेट कर रखना चाहिए। आप क्या हैं? ये जरूरी नहीं है, लेकिन आप में क्या है? ये बहुत जरूरी है। बीता हुआ कल आपके दिमाग में हैं और आने वाला कल आपके हाथ में हैं। मून सा जीवन है इनसान का, लेकिन एहनकार सागर से भी बड़ा है। यहां हर एक शक्स मुसाफिर है, एक दिन यादों से भी चला जाता है। बीता हुआ कल कभी वापस नहीं आता, पर बीते हुए कल में लोगों का बरता हर वक्त याद आता है। लोगों से जादा उमीद मत रखो, वरना हमेशा उदास रहोगे और लोगों को जरा भी फर्क नहीं पड़ेगा। ये रिष्टे भी अजीब होते हैं, बिना विश्वास के शुरू नहीं होते और बिना दोखे के खत्म नहीं होते। मुसीबत के समय मदद का दिखावा करने वाले लोग अक्सर आपकी तबाही को देखकर बहुत कुश होते हैं। भरुसा तो अपनी सांसों का भी नहीं है और हम इंसानों पर कर लेते हैं। अब मुझे तकलीफ नहीं होती, चाहे कितनी ही उचाईयों से मुझे गिराया जाए, क्योंकि मुझे उन हाथों ने धक्का दिया है, जिन पर मुझे कुछ से ज़ादा यकीन था। जो आपकी भावनाओं को समझ कर भी आपको तकलीफ देता हो, वो आपका कभी नहीं हो सकता। आपका विश्वास चटान भी हिला सकता है और आपका शक आपके रिष्टों में चटान खड़ी कर सकता है। आपका भी ये मत सोचो कि आप अकेले हो, बलकि ये सोचो कि आप अकेले ही काफी हो। जाया ना करो अपने अरफाज हर किसी के लिए, बस खामोश रह कर देखो कि आपको समझता कौन है। एक वक्त ऐसा भी आता है, जब इनसान दर्द सहना भी सीख जाता है। रूटने का हग तो अपने ही देते हैं, परायों के सामने तो मुस्कुराना ही पड़ता है। किसी को चाहना गलत नहीं होता, लेकिन किसी को चाहकर छोड़ देना बहुत गलत होता है। मैं जब डोबा तो समंदर को भी हैरत होई, यह अजीब शक्स है, किसी को पुकारता ही नहीं, जो इनसान हमेशा खामोश रहता है, वो अपनी खामोशी में भी सब कुछ कह जाता है। सच्चा प्यार अक्सर गलत लोगों से ही होता है। केवल जिद की एक गाट खुल जाए, तो उलजे हुए सारे रिष्टे सुलच जाए। सबर की एक बात बहुत अच्छी होती है, जब वो आ जाता है, तो फिर किसी चीज़ की इच्छा नहीं रहती। अच्छे लोग खुशियां दे जाते हैं और बुरे लोग सबक दे जाते हैं। ये ऐसा युग चल रहा है, जहां धर्म के नाम पर लड़ने को सब तयार हैं, लेकिन धर्म के रास्ते पर चलने को कोई भी तयार नहीं है। इस कल युग में लोग भी कमाल करते हैं, भाई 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 बोलकर और फिर इस्तमाल करते हैं। अपनी तकलीफ सरफ उनहीं बताओ, जो आपका दर्द समझने के काबल हों। खुद को इतना भी दिलासा मत दीजिए, क्योंकि कोई इतना भी बिजी नहीं होता, कि उसे आप के लिए वक्त नहीं ना मिलें। अक्सर आप बेवज़े ही उनके लिए परेशान रहते हैं, जो आपको अपनी परेशानी समझते हैं। दूसरों की जिन्दगी में अपनी जगे ढूनना बंद कर दो, विश्वास रखना आप बहुत खुश रहोगे। वहम मत पालो कि हर र भाशा में समझाओ। बुरे वक्त में जो इनसान आपका साथ छोड़ दे तो ये मान लेना कि वो आपके साथ कभी था ही नहीं। मैंने जिसको जब जब मौका दिया, उसने तब तब मुझको दोखा दिया। शिकायतों की भी एक इजज़त होती है, इसलिए ये हर किसी से नहीं की जाती, अब डर घाव से नहीं, लोगों के साथ लगाव से लगता है। बहुत नस्दीक से देख लिया है मैंने दुनिया को, तब ही तो अब सबसे दूर जाके बैठा हूं। दूसरों की सोच से अधिक करके दिखाना बस यही आपकी सफलता है। जिन्दगी में अ इस दुनिया का सबसे बड़ा डर होता है। इसे सिरफ भई समझ सकता है जिसने किसी अपने को घोया हो। तहते हैं छोडने वाले छोड़ ही जाते हैं चाहे मुकाम कोई भी हो और निभाने वाले निभा जाते हैं चाहे हालात कोई भी हो। मैंने देखा है कि दिल दुखने से जहरे की रंगत ही ऊड़ जाती है महबबत अगर सची हो तो यादे बहुत दर्द देती है रुख जाती है नजर एक हद के बाद दिल करता है कि जहां तक तुम हो बस वहां तक देखूं इसी से भी हद से जादा उमीद मत रखो क्योंकि लोग आपको उतना महत्व नहीं देते जितना आप समझ लेते हो क्यों रोते हो आप उस इंसान को होने से जिसे कोई फरक नहीं पड़ता आपके होने और ना होने से गिर गए कुछ लोग मेरी नजरों से अपने गुरूर और भरकतों की वजह से बहुत महंगा पड़ गया कुछ सस्ते लोगों पर भरोसा करना आँखों में छुपा हुआ दर्द बता देता है कि दिल नहीं भरोसा तूटा है लोग समझदार इतने होते हैं कि सामने वाले का हर जूट पकर लेते हैं पर प्यार में दिवाने इतने हो जाते हैं कि फिर भी सचमान लेते हैं वक्त से जरा पूच कर बताना कि क्या जखम वाकई में भर जाते हैं अकेले छोड़ने वालों को बताना जरूरी है कि हम खुद के लिए अकेले ही काफी है मन का दुख शरीर के दुख से कई गुना जादा तकलीफ पहुचाता है इसलिए हमेशा अपने मन को प्रसन रखा करो जहर से भी जादा खतरनाक होती है ये महबबत जरा सा कोई चखले तो फिर मर मर के जीता है इस दुनिया में अगर जीना है तो तुम भी थोड़ा सा मतलबी बनना सीखो क्योंकि यहाँ दोखा मिलते देर नहीं लगती ये जो लोग हमें नीचे गिराने में लगे हैं रिष्टों में ये सब हमारे अपने और सगे हैं फरक को जरा ठीक से समझो आप महंगे हो और हम कीमती हैं रिष्टा स्रफ वही कायम रहता है जिसमें दोनों एक दूसरे को खोने से डरते हूं बेवजह नहीं होती हर किसी से मुलाकाते किसी से सबक मिलता है तो किसी से ज्ञान मिलता है याद तो बहुत आते हो लेकिन अब मिलने का मन नहीं करता तुम से गलत दिशा में दोड़ने से बहतर है कि सही दिशा में आराम से चलो कोई अगर मुफ्त में भी दे तो मत लेना क्योंकि दिल अभी और भी सस्ते होंगे जुबान कड़वी है लेकिन दिल साफ है कौन कब बदला है मेरे पास सब का हिसाब है बदलता वक्त और बदले हुए लोग कभी किसी के नहीं होते दोस्त हालात बदलने वाले रखो हालातों के साथ बदल जाने वाले नहीं खुद के उसूलों पे मरना भी जायज है किसी के साए में जिन्दा रहने की मेरी कोई हस्रत नहीं है समस्या का गुलाम बनने वाले कभी खुद के भग्य का निर्माण नहीं कर पाते 71% पानी है दुनिया में लेकिन फिर भी लोग डूपते प्यार में ही है किसी के बारे में सब कुछ जान लेना उसे फिर से अजनबी बना देता है जब किस्मत और हालाद दोनों खराब हो तो बहुत कुछ सुनना और सहना पड़ता है धैरिये रखिए कभी कभी जीवन में आपको सबसे अच्छा पाने के लिए सबसे बुरे दौर से गुजरना पड़ता है जब पैसे आते हैं तो इज़त भी आ जाती है लेकिन याद रखना वो इज़त पैसे की होती है आपकी नहीं मेरी फित्रत में नहीं था तमाशा करना में सब जानता था और फिर भी खामोश रहा जिन्दगी भर दूसरों को खुश रखते रखते मेरी खुशी नहीं, खुद खुशी कर ली दिल के मजबूत लोग अक्सर रातों में रोते हैं जिन्दगी अपने हिसाब से ही जीने चाहिए लोगों को खुश करने के चक्कर में शेर को भी सरकस में नाशना पड़ता है भूकम और इश्क में बहुत समानता है एक मकान को घंडर बनाता है और एक दिल को घंडर बनाता है जो हैरान है मेरे सब्र पे उनसे कह दो, जो आसू जमीन पर नहीं गिरते वो दिल चीर देते हैं अगर हम बेवफा होतें तो भीड होती वफादार हैं, किसी लिए अकेले हैं उनकी भी क्या इज़त करना जिनकी हरकतें ही कुतो जैसी हो क्या रिश्टा और क्या नाता यहां कोई किसी का साथ नहीं नवाता जब किसी इनसान को किसी अपने से दोखा मिलता है तो फिर वो इनसान कभी किसी पे भरोसा नहीं कर पाता किसी ने मुझसे पूछा कि दर्द की कीमत क्या है मैंने कहा मुझे नहीं पता मुझे तो सब दर्द मुफ्त में ही मिले हैं बस कुछ लोगों परहत से ज़ादा यकीन किया था मरने के बाद की गई तारीफ और दिल दुखाने के बाद मांगी गई माफी दोनों का कोई मतलब नहीं होता परेशानिया हमारी कमजोरियां साबित नहीं करती बलकि हमें ये सिखाती है कि हमें और कोशिश करने की जरूरत है जब तक चुन्ना ना पड़े तब तक समझ ही नहीं आता कि हमारे लिए जरूरी क्या है कितनी भयानक होती है ये महबबत की सजाएं बोज सी लगने लगती है जिन्दगी ना जिया जाए और ना मरा जाए नाराजगी भी महबबत की तरह होती है तोकि हर कोई इसका हकदार नहीं होता आखों से जब भरोसे का चश्मा उतरता है तब समझ में आता है कि दुनिया आखिर क्या चीज़ है सब आदते चोड़ सकता हूं एक तुम्हारे लिए एक तुम्हारे सिवा तूटे हुए लोग अकसर कोशिश करते हैं दूसरों को जोड़े रखने की अकेला जरूर चलता हूं लेकिन किसी के पीछे हरगिस नहीं चल सकता समेट के ले जाओ अपने चूटे वादे अगली महबबत में तुम्हें इनकी फिर जरूरत पड़ेगी इस चोटे से दिल में किस-किस को जगह दूँ गम रहे या दर्द रहे पर याद रहे या तेरी याद रहे कौन सी पाता है सिर्फ बातों से सबक सिखाने के लिए एक आदसा भी जरूरी होता है याद रखना अकसर वही लोग हम पे उंगली उठाते हैं जिनको हमें चूने की आउकाद भी नहीं होती जब आपको खुद की एहमियत खुद ही बतानी पड़े तो समझ लेना कि अब आपकी वहां कोई एहमियत नहीं है जिन्दगी में जिस इंसान को सबसे कम शिकायते हैं सबसे ज़ादा सुखी सरफ वही रह सकता है आप चाहे कितने भी अच्छे इंसान क्यों न बन जाओ पर किसी ने किसी की कहानी में आप बुरे जरूर होते हैं मैंने गिरते हुए पत्तों से सीखा है अगर बोज बन जाओगे तो अपने भी नीचे गिरा देते हैं बात करने के लिए समय नहीं मन होना बहुत जरूरी है जिस दिन तुम मुझे खोदोगे उस दिन मुस्कुराते हुए भी रोदोगे किसी की आदत लगने में समय नहीं लगता लेकिन किसी की आदत खत्म होने में पूरी जिन्दगी गुजर जाती है पहली नजर में तो सरफ मोह जनम लेता है रेम तो आहिस्ता आहिस्ता ही होता है नशा शराब का होता तो उधर भी जाता ये नशा तो इश्क का है चान लेकर ही जाएगा काश की दुनिया समझ चके कि चुप रहने वालों को भी बहुत दर्द होता है एक भैतरीन जिन्दगी जीने के लिए ये स्विकार करना भी जरूरी है कि सब कुछ सब को नहीं मिल सकता यदि तुम्हारे अंदर खुद को बदलने की ताकत नहीं है तो तुम्हारा कोई अधिकार नहीं कि तुम किसी और को दोश्टो हैरात में मिल गए हम उने जिनकी आउकाद में भी हम नहीं थे हर किसी की जिन्दगी में एक ऐसा शक्स जरूर होना चाहिए कि जब वो आपसे अपभाल पूछे तो आप उसे सब कुछ सच बता सके जहां उम्मीदे खत्म हो जाती है सुकून की शुरूराद वहीं से होती है